नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम टिप्पणी के अर्थ, स्वरूप और विशेषताओं को समझने का प्रयास करेंगे। तो आइए दोस्तों, अपने विषय की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले टिप्पणी के अर्थ और स्वरूप को समझते हैं। दोस्तों, सरकारी, अर्ध सरकारी कार्यालयों में या विभिन्न संगठनों के दैनिक जीवनचर्या में टिप्पणी और प्रारूप लेखन रथ के दो पहिए माने गए हैं, जिनके बिना किसी भी दफ्तर या प्रतिष्ठान का कामकाज नहीं चल सकता है। दोस्तों, दफ्तरों में पत्राचार का भी विशेष महत्व है और जब पत्राचार होगा तो स्वाभाविक रूप से टिप्पणी भी होगा। चूँकि दफ्तरों या कार्यालयों में क्लर्क से लेकर सचिव या सेक्रेटरी स्तर तक के अधिकारियों को प्रतिदिन फाइलों का निपटारा करना पड़ता है, अतः टिप्पणी की जानकारी होना भी जरूरी है। दोस्तों, व्यावहारिक या प्रैक्टिकली रूप से टिप्पणी लेखन का ज्ञान निरंतर अभ्यास द्वारा ही संभव है। तो आइए टिप्पणी को समझते हैं। दोस्तों, किसी भी विचाराधीन पत्र या आवेदन को सरलतापूर्वक समझने या उच्च स्तर पर पहुंचाने, जिसे निष्पादन या डिस्पोजल कहते हैं, की प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए सभी प्रकार के कार्यालयों में लिपिकों, सहायकों तथा कार्यालय अधीक्षकों द्वारा जो कमेंट्स या नोट लिखा जाता है उसे ही टिप्पणी कहा जाता है तथा इसे लिखने की प्रक्रिया टिप्पणी लेखन कहते हैं। दोस्तों, टिप्पणी में मुख्यतः तीन बातें होती हैं। पहला, उस पत्र से पूर्व पत्र यदि है तो उसका सारांश। पत्र में जिस प्रश्न पर निर्णय किया जाता है उसका विवरण या विश्लेषण, यह दूसरा पॉइंट हुआ। और तीसरा है, जिस संबंध में पत्र है उस संबंध में क्या कार्रवाई की जाए, इस विषय में क्या सुझाव और क्या आदेश दिए जाए, इस विषय में भी सुझावों का उल्लेख करना, इस विषय में भी बताना। दोस्तों, टिप्पणी को और अच्छे से समझने के लिए हमें कार्यालयी प्रक्रिया को समझना पड़ेगा। तो कार्यालयों में सबसे पहले जो पत्र या आवेदन आते हैं उसे क्लर्क प्राप्त करता है और उसे आवती कहते हैं। अब अधिकारियों के पास इतना समय तो है नहीं कि वह प्रत्येक पत्र या आवेदन को पूरा पूरा पढ़े, तो बस क्लर्क उस पत्र या आवेदन को पढ़कर बगल में एक छोटा सा नोट्स या कमेंट लिखता है, बस उसे ही टिप्पणी कहते हैं। फिर इसी टिप्पणी को अधिकारी पढ़कर अपना कार्य संपादित करते हैं। आवश्यकता पड़ने पर क्लर्क उसमें कुछ सुझाव या पूर्व पत्र का सारांश भी दे सकता है। दोस्तों, यही कारण है कि सरकारी दफ्तरों में अधिकारियों से ज़्यादा क्लर्क पावर में रहते हैं।
दोस्तों, अब जहाँ तक बात है टिप्पणी के शाब्दिक अर्थ की, तो टिप्पणी को अंग्रेजी में नोटिंग कहते हैं, जिसका अर्थ होता है मंतव्य देना। अर्थात किसी पत्र आवेदन में वर्णित विषय को संक्षेप में लिखकर उस पर अपना मंतव्य प्रकट करना ही टिप्पणी है। दोस्तों, अब बात करते हैं टिप्पणी लेखन के उद्देश्य की। तो टिप्पणी लेखन के मुख्यतः तीन उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है कि पत्र अथवा आवेदन में वर्णित सभी तथ्यों को स्पष्ट रूप में तथा संक्षेप में अधिकारियों के सामने प्रस्तुत करना, और अगर किसी मामले में दृष्टांत अथवा विशिष्ट निर्णय उपलब्ध है तो उसकी ओर संकेत करना, यानी पहले से यदि उस पर कुछ निर्णय लिया जा चुका है तो उसकी ओर अधिकारियों को बताना, उसकी ओर संकेत करना। टिप्पणी लेखन का दूसरा उद्देश्य है कि प्राप्त पत्र अथवा आवेदन के वांछनीय विषय पर पत्र व्यवहार पर अपने विचारों को स्पष्ट करना, यानी क्लर्क जो पत्र प्राप्त करता है उस पर उससे जो समझ में आता है उस पत्र को समझ करके उस पर वह अपने विचार को लिखता है, उस पर कमेंट्स लिखता है। और तीसरा उद्देश्य है कि प्राप्त पत्र अथवा आवेदन के विषय में यह स्पष्ट करना कि आवती के अंतिम निस्तारण के लिए क्या कार्रवाई की जानी चाहिए। कहने का अर्थ है कि इसमें क्लर्क जो है वह अपना सुझाव प्रस्तुत करता है। दोस्तों, इस प्रकार से टिप्पणी लेखन में प्राप्त पत्रों अथवा आवेदनों पर की जाने वाली कार्यवाही के सभी तथ्य, आंकड़े तथा निर्णय के संदर्भ में सभी के हितों की सभी आवश्यक जानकारियाँ प्राप्त हो जाती हैं। इससे किसी भी अधिकारी को निर्णय लेने में सहायता मिलती है। दोस्तों, अब विषय को आगे बढ़ाते हुए बात करते हैं टिप्पणी की विशेषताओं के विषय में। तो आइए दोस्तों, एक एक कर इन विशेषताओं को समझते हैं। तो टिप्पणी की पहली विशेषता है संक्षिप्तता। दोस्तों, टिप्पणी हमेशा संक्षिप्त होना चाहिए। जहाँ तक हो सके टिप्पणी का आकार छोटा रहे, जिससे अधिकारियों का ज़्यादा समय बर्बाद न हो और साथ ही लिखने वाले का भी ज़्यादा समय बर्बाद न हो। टिप्पणी की दूसरी विशेषता है पूर्णता। दोस्तों, संक्षिप्तता टिप्पणी का प्रधान गुण है, लेकिन इस चक्कर में पूर्णता को नहीं भूलना चाहिए। कहने का अर्थ है कि जो भी टिप्पणी लिखा जाए वह अपने आप में पूर्ण हो। कहने का अर्थ है कि संबंधित कर्मचारी को दोबारा बुलाकर पूछने की नौबत न आए, यानी अधिकारी संबंधित कर्मचारी को दोबारा न बुलाए, ऐसा टिप्पणी लिखना चाहिए।
टिप्पणी की तीसरी विशेषता है सुझाव या निर्देश। तो दोस्तों, टिप्पणी लिखते समय यदि विषय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें हो तो उसे सुझाव के रूप में लिख देना चाहिए। इससे अधिकारियों को निर्णय लेने में सुविधा होती है। टिप्पणी की अगली विशेषता है शुद्धता। तो दोस्तों, टिप्पणी लिखते समय शुद्धता का विशेष ध्यान रखना चाहिए, अन्यथा एक गलती से किसी का आवेदन रद्द भी हो सकता है या गलत व्यक्ति का आवेदन पास भी हो सकता है। अतः शुद्धता का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार अभी बताई गई बातों को ध्यान में रखकर एक अच्छी टिप्पणी लिखी जा सकती है। इस प्रकार से हमारा आज का यह विषय यहीं समाप्त होता है। आपको यह विषय कैसा लगा कृपया कमेंट में अवश्य बताएं। तो फिर शीघ्र ही मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।